Hello everyone, myself praveen kumar. I have secured All India rank 7 in CSE 2020. इस video में हम लोग डिस्कस करेंगे कि what resources as well as book list मैंने फॉलो किया था इस एग्ज़ाम के लिए। To tell little bit more about myself, मैंने अपना ग्रेजुएशन सिविल इंजीनियरिंग से आईआईटी कानपुर से किया। Thereafter I secured All India rank 5 in GATE 2018 as well as मैंने इंजीनियरिंग सर्विस में भी ऑल इंडिया रैंक 3 लाया था। मेरा ऑप्शनल इस एग्ज़ाम में, सिविल सर्विस के एग्ज़ाम में सिविल इंजीनियरिंग था। Next, the most important resource जो इस एग्ज़ाम, सिविल सर्विस एग्ज़ाम के लिए है, that is the UPSC syllabus. तो मैं ये कहूँगा हर एक फ्यूचर एस्पिरेंट्स को कि आप prelims as well as mains का जो UPSC का सिलेबस है उसे आप प्रिंट आउट करवा लीजिए और अपने डेस्क के सामने चिपका लीजिए, ताकि आप डेली उसे उस सिलेबस को देखें और इन जनरल आपको कुछ टाइम के बाद वो सिलेबस याद होने हो जाने चाहिए।
ज़ीरो सेवन।
So to talk about the first thing, that is the prelims phase of this examination.
मैं।
Prelims में मेनली ये सब डायमेंशंस हैं, जैसे कि हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, ज्योग्राफी है, एज वेल एज एनवायरनमेंट है। इसके अलावा science and technology, current affair और previous year questions. So to talk about the first thing in prelims, that is history. History के लिए आ, मैंने एंशिएंट हिस्ट्री के लिए old NCERT by R S Sharma sir का बुक रेफर किया था। Medieval history again old NCERT by Satish Chandra sir का पढ़ा था। Next is art and culture. Art and culture सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट पार्ट मुझे लगता था और इसके लिए मैंने क्लास 11 के NCERT as well as Nitin Sangwan sir के नोट्स रेफर किए थे। फर्दर मैं कुछ अपडेट किया था अदर डिफरेंट मटेरियल्स जो भी मार्केट में अवेलेबल हैं उनसे कुछ कुछ मैंने अपडेट किए थे। Now coming to modern history. Modern history में a brief history of modern India by Spectrum publication, ये बुक सबसे अच्छा बुक है जो आपके Prelims और Mains दोनों को कवर कर लेंगे। इसके अलावा मैं कहूँगा फ्यूचर एस्पिरेंट्स को कि आप NCERT by Bipin Chandra sir, उनके बुक्स को सेलेक्टिव रीडिंग कर सकते हैं। Next is post independence. Post independence एक बहुत ही छोटा पार्ट है। आप कोई भी मार्केट से एक मटेरियल उठा लीजिए जो 30 से 40 पेज का हो और उसे आप कंप्लीट कर सकते हैं। Next is world history. World history again मैंने नितिन सांगवान सर के नोट्स रेफर किए थे। दो Prelims में उतना यूजफुल नहीं है वर्ल्ड हिस्ट्री, बट आप अगेन Mains के लिए तो आपको पढ़ना ही है, तो इसको रेफर कर सकते हैं नितिन सांगवान के सर के नोट्स, जो कि एक कंसाइज और बहुत छोटा नोट्स है।
अदर मटेरियल्स जो नए एनसीईआरटी आए हैं modern ancient as well as medieval history के, उसको आप रेफर कर सकते हैं क्योंकि कुछ कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो बहुत ही छोटा बुक है एंड इट्स वेल रेड, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं। Now coming to polity. Polity में अपने इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए मैं कहूँगा कि NCERT book that is Indian constitution at work, उसे ज़रूर रेफर कीजिए। उससे आपके बेसिक कॉन्स्टिट्यू बेसिक चीज़ें लाइक व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन, क्या काम कर ली है पार्लियामेंट, क्यों हमने स्टेट स्टेट इस्टेब्लिश किया, तो ये सब एक बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से कवर हो जाता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क वाले बुक से। Next thing is Laxmikanth polity book. ये सबसे सेक्रेट बुक है पॉलिटी के लिए, जो आपके Prelims एज वेल एज जो मेंस के स्टेटिक पार्ट हैं पॉलिटी का, वो बहुत अच्छे से कवर हो जाता है और आपके in general more than 95% सवाल बन जाते हैं इससे। और एक और सोर्स मैं कहूँगा एस्पिरेंट्स को रेफर करने के लिए कि एक मैप आप लगा लीजिए जिसमें important articles, fundamental rights, important DPSP articles as well as बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स कंपाइलेशन रहता है मैप के फॉर्म में, उससे आप चिपका सकते हैं और डेली वाइज रेफर कर सकते हैं ताकि आपको फैक्ट्स अच्छे से याद हो जाएं, आर्टिकल्स आपके टिप पे आ जाएं। Now coming to economy. Economy एक ऐसा पोर्शन है आपके Prelims में जिसमें यदि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे हैं तो गारंटेड है कि मोर देन 90% ऑफ द सवाल बहुत इजीली बन जाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने रेफर किया था इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्लास 11 का एनसीईआरटी, ये बहुत अच्छी बुक है। Next is macro economic class 12 का एनसीईआरटी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट हैं कि जीडीपी क्या है, फिस्कल पॉलिसी क्या है, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है, ये सब जो बेसिक कॉन्सेप्ट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए, वो मैक्रो इकोनॉमिक्स के बुक से कवर हो जाता है और इसे मैं कहूँगा बहुत अच्छे से पढ़िए। Next thing is micro economics, जो कि क्लास 11 का एनसीईआरटी है। इस बुक को, माइक्रो इकोनॉमिक्स के बुक को बहुत ही सेलेक्टिव रीडिंग करना है। फॉर एग्जाम्पल इसमें कुछ कुछ कॉन्सेप्ट हैं like opportunity cost, opportunity cost, for example other concept like money multiplier, तो ये सब कॉन्सेप्ट बेसिक उससे कवर हो सकते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम आपको ध्यान रखना है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स में आप बहुत अंदर तक जाके ना पढ़ें क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा इक्वेशंस वगैरह दिए हुए हैं, तो उसमें बिल्कुल नहीं पढ़ना है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिए और उससे एनालाइज कीजिए कि क्या-क्या पढ़ने हैं। और again very selective reading in micro economics. Next is economic survey compilation.
आप इकोनॉमिक सर्वे के कोई भी एक छोटा सा कंपाइलेशन मार्केट से ले लीजिए और इसको बहुत ही ढंग से पढ़िए। इसके जो डाटाज दिए हुए हैं, जो अलग-अलग कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं, उसे अच्छे से याद रखिए और एक बहुत ही डेफिनिट एंड कॉम्प्रिहेंसिव सोर्स है economic survey. Next thing is, थोड़ा और भी अपने concept as well as knowledge को वाइडन करने के लिए इकोनॉमी में आप या तो मृणाल सर के वीडियो जो इसी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, या फिर कोई भी एक अच्छा नोट्स आप मार्केट से ले सकते हैं और इससे कर सकते हैं। Now coming to geography and environment. Geography और एनवायरनमेंट के लिए मैंने पीएमएफ आईएएस का बुक रेफर किया था, जो कि थोड़ा बल्कि बुक है। फॉर एग्जांपल ज्योग्राफी में अराउंड 600 पेज हैं और एनवायरनमेंट में भी मोर देन 550 पेज हैं। बट एक अच्छी बात है इस बुक की कि बहुत ज़्यादा पिक्टोग्राफिक है, बहुत ज़्यादा डायग्राम्स हैं और काफ़ी कलरफुल बुक है। बट मैंने इस बुक को इसलिए रेफ़र किया क्योंकि मेरा एक बेसिक तरीका था इस एग्ज़ाम के लिए कि जो भी हमारे बेसिक स्टैंडर्ड सोर्सेस हैं, जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, उसको मैं अच्छे तरीके से कंप्लीट करूंगा और कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कंप्लीट करूंगा। इसलिए मैंने पीएमएफ आईएएस के बुक को रेफ़र किया। एंड अगेन, आप जब एक बुक को बहुत बार पढ़ लेते हैं, दो या तीन बार रिवाइज कर लेते हैं, then it becomes easy to revise again and again. Another source that I referred is Oxford School Atlas. इस एटलस को जितना ज़्यादा आप इस्तेमाल कर सकते हैं हर एक सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, या तो आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं या ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, या फिर आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ रहे हैं, हर एक जगह एटलस का बहुत ज़्यादा यूज है इस एग्जाम में, तो आप इस सोर्स को भी रेफर कीजिए। अगेन एक और चीज़ मैं बोलूँगा कि हर एक एस्पिरेंट को कि आप अपने रूम में इंडिया का political as well as physical map और वर्ल्ड का political as well as physical map अपने रूम पे चिपका सकते हैं, ताकि आप daily on a daily basis आप देख सकते हैं और इससे आप बहुत फ्लुएंट हो जाएंगे मैपिंग करने में। Now coming to science and technology. Science and technology में जनरली लोग करंट अफेयर को ही रेफर करते हैं, बट UPSC को हम UPSC जो, जो कि अनप्रिडिक्टेबिलिटी के नाम से जानी जाती है, वो कभी भी बेसिक कॉन्सेप्ट भी पूछ सकते हैं। इसलिए मैं कहूँगा कि क्लास टेन का एनसीईआरटी जो जनरल साइंस का बुक है, उसके अगेन आप सरफेस पे रीडिंग कीजिए, बहुत ज़्यादा अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। For example there is a chapter on periodic classification, तो वो मुझे नहीं जानना है, लेकिन जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, जो ऊपर ऊपर से एक जनरल स्टूडेंट्स को पता होने चाहिए, वो आप इससे पढ़ें। और क्लास ट्वेल्व के एनसीईआरटी का जो बायोलॉजी बुक्स है, अगेन बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाना है, लेकिन ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट बेसिक तरीके से पता होनी चाहिए। तो ये दोनों सोर्स मैंने रेफर किया था।
Next coming to current affair. Current affair के लिए द हिंदू न्यूज़पेपर में डेली रिलीजियसली फॉलो करता था और उससे मैं सही से एनालिसिस करता था both prelims as well mains के लिए। और मैं अपने डेली के दिनचर्या में शाम को द हिंदू एनालिसिस वीडियोस भी देखता था, जो 30 से 35 मिनट का होता है। कोई भी आपको एक अच्छा सोर्स लगता है यूट्यूब पे द हिंदू एनालिसिस वीडियोस का, आप उसको रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट इज मैं लास्ट में Prelims के ईयरली कंपाइलेशन मैगजीन, जो कोई भी आपको मार्केट से अच्छा लगता है आप उसे रेफर कर सकते हैं, उसको एटलीस्ट मैं 3 से 4 बार रिवाइज कर लेता था। बट अगेन बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, अपने बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छा रखिए और इसमें भी जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको ज़्यादा अच्छे से याद रखिए। Now coming to the most important part of this exam is mains. Mains में बेसिकली 4 डिफरेंट पेपर होते हैं जनरल स्टडीज़ के लिए, इसके अलावा एसे और ऑप्शनल भी होते हैं। तो मेंस में जो 4 जनरल स्टडीज़ 1 2 3 4 है, इनके लिए मैं सेपरेटली सोर्सेज डिस्कस करूंगा। First is general studies 1। History के लिए जो भी मैंने Prelims में बुक रेफर किया था उसी को मैंने मेंस में भी रेफर किया, बट अगेन थोड़ा पढ़ने का तरीका डिफरेंट हो जाता था। बहुत ज़्यादा फैक्चुअल बातें याद नहीं रखनी होती है, कॉन्सेप्ट ज़्यादा याद रखने होते हैं। लेकिन प्रिपरेशन जब आप करते हैं, जब बुक्स को पढ़ते हैं, तो आप अपने दिमाग में ऐसे नहीं रखते हैं कि मैं Prelims के लिए पढ़ रहा हूँ या मेंस के लिए, आप एक इंटीग्रेटेड वे में पढ़ते हैं। बट जब एग्ज़ाम क्लोज आ जाता है तो आप उस हिसाब से अपने माइंडसेट को चेंज कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल Prelims में मैं ट्राई करता था कि जो फैक्चुअल बातें हैं उसको ज़्यादा रिवाइज कर लूँ और मेंस में मैं मेजर कॉन्सेप्ट को ध्यान रखता था। सोसाइटी के लिए जो जितने भी सब टॉपिक्स मेंशन्ड है UPSC के सिलेबस में, हर एक सब टॉपिक्स पे मैंने वैल्यू एडिशन मटेरियल जो भी आपको मार्केट में अच्छा लगता है उससे मैंने नोट्स बनाए थे। और इसके अलावा एक बुक है by doctor Amartya Sen, the argumentative Indian, उस बुक से आपको history, art and culture as well as society में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। फर्दर सोसाइटी में काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस UPSC पूछती है जो काफ़ी एनालिसिस बेस्ड होता है। तो इस बुक से पढ़ने से आपका एक अंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा वाइडन हो जाएगा और you can easily tackle all those questions. Geography के लिए मैंने PMF IAS की बुक का खुद से नोट्स बनाया था और उसी को बार बार रिवाइज किया था। Now coming to general studies 2। General studies 2 में जो पहला पार्ट है वो है Indian constitution and Indian polity. इसमें जितने भी वर्ड्स मेंशन्ड हैं ऑलमोस्ट सब कुछ लक्ष्मीकांत के बुक से बहुत ही अच्छे से कवर हो जाता है। कुछ कुछ अदर इश्यूज हैं like representation of people's act, various quasi judicial bodies as well as regulatory bodies. आप सिलेबस को अच्छे से देखिए और जो टॉपिक नहीं कवर हो रहा है लक्ष्मीकांत से उसको मैं वैल्यू एडिशन मटेरियल से खुद के नोट्स बनाए थे।
और वो सारे नोट्स मैं इस वीडियोस के कमेंट सेक्शन में अपना लिंक भी अपलोड कर दूंगा, आप उसको रेफर कर सकते हैं। करंट अफेयर के लिए मैंने जो भी अपने नोट्स बनाए थे उसमें मंथली मैगजीन और जो कंपाइलेशन, ईयरली कंपाइलेशन आता है 365 में 365, उसको रेफर किया था और उससे खुद के नोट्स बनाए थे। और जो द द हिंदू न्यूज़पेपर डेली पढ़ता था उसमें भी कुछ डिफरेंट पॉइंट्स दिखते थे या कुछ अच्छे लाइंस दिखते थे, उसको भी मैं अपने नोट्स में डाल लेता था। नेक्स्ट इज, बहुत सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं गवर्नेंस के, like e governance, various developmental groups, तो ये सब जो भी वर्ड्स मेंशन्ड हैं उससे रिलेटेड मैंने वैल्यू एडिशन मटेरियल्स मार्केट से उठाए और उससे खुद के नोट्स बनाए। और अगेन इसमें भी मैंने monthly magazine, yearly compilation as well as the Hindu से अपडेट करता था उसी टॉपिक्स, जो भी एक एक टॉपिक्स है। फॉर एग्जांपल ई गवर्नेंस है तो उसमें मैं अपने स्टैटिक नोट्स बनाता था वैल्यू एडिशन मटेरियल से, और उसमें मंथली मैगजीन और yearly compilation as well as the Hindu से डिफरेंट डिफरेंट एक्स्ट्रा पॉइंट्स उसमें ऐड करता था और अपडेट करता था। नेक्स्ट इज सोशल जस्टिस, जिसमें poverty, development, hunger, social issues as well as education and health care आता है। अगेन वैल्यू एडिशन मटेरियल, और जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि उसमें मैं अपडेट करता था compilation, yearly compilation, monthly magazine और द हिंदू से। Next coming to international relation. International relation में मैं ईयरली कंपाइलेशन से खुद के नोट्स बनाए और उसको मैं ईयर अराउंड अच्छे अच्छे न्यूज़ आर्टिकल से, फॉर एग्जांपल द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के अच्छे आर्टिकल से अपडेट करता था और मंथली मैगजीन से भी अपडेट करता था। एक और सेक्शन है इंटरनेशनल रिलेशन में जो जनरली एस्पिरेंट्स नहीं उसको कवर करते हैं, दैट इज इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, जो कि हर एक साल UPSC एक ना एक इंस्टीट्यूशन से क्वेश्चन पूछती ही पूछती है, या तो डब्ल्यू एच ओ से या फिर एक time UN economic and social council से क्वेश्चन आ गया था। तो ये सब जो मेजर इंस्टीट्यूशन है, ना कि हर एक इंस्टीट्यूशन बल्कि मेजर इंस्टीट्यूशन से आप खुद के नोट्स बना लीजिए कोई भी एक मार्केट के मटेरियल से। Now coming to general studies three. General studies three में जो पहला पार्ट है दैट इज इकोनॉमी. उसमें मैंने जो भी स्टैंडर्ड बुक्स रेफर किया था Prelims में, उससे खुद के नोट्स बनाए और उसको मैंने जो मंथली मैगजीन है और ईयरली कंपाइलेशन है उसको अपडेट किया सही तरीके से, और year round daily the Hindu के कुछ कुछ अच्छे आर्टिकल्स आते थे उससे भी अपने नोट्स को अपडेट करता था। ये जो नोट बनाने का तरीका है इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है जिसमें मैं इलेबोरेट तरीके से डिस्कशन करूंगा।
तो आप उस video को रेफर कर सकते हैं। Now coming to agriculture part of general studies 3। Agriculture में अगेन बहुत सारे वर्ड्स मेंशन्ड हैं सिलेबस में, हर एक वर्ड्स से रिलेटेड मैंने वैल्यू एडिशन मटेरियल्स जुगाड़ किए और उससे खुद के नोट्स बनाए और उसको मैगजीन और द हिंदू के आर्टिकल से अपडेट किया। Now coming to science and technology. Science and technology में जो भी UPSC सिलेबस में मेंशन्ड है, for example biotechnology, information technology as well as nano technology, इन सबसे मैंने इन सब के जो वर्ड्स मेंशन्ड है UPSC के सिलेबस में उससे खुद के ईयरली कंपाइलेशन और मंथली मैगजीन से नोट्स बनाए। और कुछ कुछ अलग टॉपिक्स हैं UPSC के सिलेबस में, for example awareness about the achievement of Indians in the field of science and technology. हर एक साल एक ना एक क्वेश्चन कोई ना कोई साइंटिस्ट से रिलेटेड आता ही है। फॉर एग्जाम्पल एक बार बोस आइंस्टीन कंडेंसेट आ गया था, या फिर last year M S Swaminathan as well as M Visvesvaraya के रिलेटेड उनके कंट्रीब्यूशन पूछ दिए थे। तो उन सबको आप टॉपिक सर्च कर लीजिए गूगल पे और उससे एक नोट्स बना लीजिए। और अगेन द हिंदू में जो भी आर्टिकल्स आते थे, यदि मुझे रेलेवेंट लगता था तो उससे भी मैं कुछ पॉइंट्स निकाल के अपने नोट्स में अपडेट कर देता था। इन्वायरमेंट के लिए अगेन मैंने पी एम एफ आई एस के बुक से एक छोटा सा नोट्स तैयार कर लिया और उसको मैंने अपडेट कर दिया करंट अफेयर से। और करंट अफेयर का सोर्स जैसा मैं कि मैंने पहले भी बता रखा है, ईयरली, मंथली मैगजीन और the Hindu newspaper. Disaster management, disaster management एक सॉर्ट ऑफ स्टैटिक टॉपिक है। इसके आप खुद से एक अच्छा नोट्स बनाइए वैल्यू एडिशन मटेरियल से, और जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, for example what is disaster, what is risk, what are the different framework of managing disaster, तो ये सब चीज़ें आप अच्छे से याद रखिए, ये इनफ होगा डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए। कुछ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपको मंथली मैगजीन और द हिंदू के आर्टिकल से मिल जाएंगे, उससे आप अपडेट कर सकते हैं। Now coming to security part. Security part के लिए अगेन मैंने वैल्यू एडिशन मटेरियल से अपने नोट्स बनाए और उसको मैंने करंट अफेयर से अपडेट करता चला गया। Now coming to general studies 4। General studies 4 एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको पढ़ना कम और सोचना ज़्यादा है। एक ही चीज़ को आप बार बार पढ़िए और उसको अपने लाइफ में, डेली के लाइफ में रिलेट कीजिए। Then you can really become not only a good answer writing machine for ethics, but आप एक एथिकल पर्सन भी बन सकते हैं और वो आपके आंसर में झलकेगा भी। तो इसके लिए मैंने decode ethics by Mudit Jain sir का बुक रेफर किया और उस बुक के हर एक कॉन्सेप्ट को बार बार पढ़ा और याद किया और उसको डेली के दिनचर्या में रिलेट करता था। फर्दर आप UPSC के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त आप ध्यान रखिए कि किस तरीके से मैं एग्जाम्पल्स रिलेट कर सकता हूँ और उस एग्जाम्पल का एक कंपाइलेशन भी बना लीजिए। और ऑल्सो द हिंदू के आर्टिकल से भी मैं सोचता था कि किस तरीके से एथिक्स से रेफर कर सकूँ, किससे रिलेट कर सकूँ, तो ये भी एक अच्छा सोर्स है, इससे बहुत सारे एग्जाम्पल्स निकल आते हैं। Now coming to the essay part. Essay के लिए मैंने सबसे पहले mastering essay and answer writing by doctor Awadhesh Singh sir का बुक रेफर किया था। इससे ये हुआ कि जो बेसिक तरीका है एसे लिखने का, कि किस तरीके से आप ब्रेनस्टॉर्म करते हैं कोई भी टॉपिक को लेके, किस तरीके से आप क्वेश्चन पूछते हैं, वो पार्ट बहुत अच्छे से उस बुक से कवर हो जाता है। Next thing is Anudeep Durishetty sir का भी ब्लॉग मैंने रेफ़र किया था, उससे और भी मेरे अंडरस्टैंडिंग बढ़ गया कि किस तरीके से एसे के कोई भी टॉपिक को अप्रोच करना है। इसके अलावा मैंने प्रैक्टिस के लिए UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको रेफ़र किया था। ऑलमोस्ट मैंने 10 से 12 more than that previous year questions को प्रैक्टिस भी किया था। और एक और चीज़ मैं बोलूँगा कि जो भी मेजर टॉपिक्स है एसे का, फॉर एग्जांपल फर्स्ट पार्ट में एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, जेंडर एम्पावरमेंट है, इन सबसे रिलेटेड कुछ कुछ नोट्स बना लीजिए, कुछ कुछ एनिक्डोट्स तैयार कर लीजिए। इसके अलावा जो फिलोसॉफिकल एसे पार्ट है उसमें आप कुछ कुछ अच्छे पोएम्स, कोट्स, एनिक्डोट्स ये सब भी तैयार कर लीजिए। उसका भी मैंने नोट्स जो मैंने खुद बना रखा था उसको मैं इस वीडियोस के कमेंट सेक्शन में अपलोड कर दूंगा, आप उसको रेफर कर सकते हैं। Now coming to this section, that is कौन कौन से जनरल बुक्स को रेफर कर सकते हैं जो कि इस एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। The first book is the Argumentative Indian by doctor Amartya Sen. Argumentative Indian book बहुत ही अच्छा बुक है जो आपके general study, general understanding about society, specially Indian society को अच्छे तरीके से समझाते हैं। इसके अलावा आप society, art and culture as well as history के काफ़ी सारे पार्ट्स इस बुक से भी कवर हो जाते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट बुक मैंने रेफर किया था that is an uncertain glory India and its contradiction, again by doctor Amartya Sen sir का बुक है ये। ये बुक बहुत ही ऐसा लगता है मुझे पढ़ने के बाद कि यदि आप इस बुक को पढ़ते हैं तो general studies 1, 2, 3 as well as 4 और फर्दर एसे के लिए भी बहुत ज़्यादा यूजफुल है और आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ा देता है। और आपके जो आंसर का क्वालिटी है, यदि आप इसके कुछ भी पॉइंट्स को इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं अपने मेंस के आंसर में तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो मैं हर एक फ्यूचर एस्पिरेंट्स को बोलूँगा कि आप ये दोनों बुक ज़रूर पढ़िए जो कि आपके एग्ज़ाम, स्पेशली मेंस एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा और फर्दर आपके पर्सनालिटी टेस्ट में भी आपके ओपिनियन को बहुत अच्छा कर देगा ये दोनों बुक।
फर्दर मेरा इस एग्ज़ाम में ऑप्शनल पेपर सिविल इंजीनियरिंग था। सिविल इंजीनियरिंग के मैंने एक कोचिंग के मटेरियल्स उठाए और हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड खुद का नोट्स बनाया उस मटेरियल से, और फिर मैंने कन्वेंशनल क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं UPSC के उसको मैंने रेफ़र किया। फर्दर यदि आप बहुत अच्छा करना चाहते हैं सिविल इंजीनियरिंग ऑप्शनल को, तो आप UPSC के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उसके both engineering service, civil service as well as Indian forest service के जो पेपर हैं, तीनों पेपर को कर सकते हैं। और मैंने कुछ मॉक टेस्ट भी दिए थे। So this was everything about my book list as well as resources for civil service examination. Thank you very much.